तो बिल्कुल ठीक पढ़ रहे हो आप लोग थंबनेल पर, Mukesh Ambani की Jio डायरेक्टली चैलेंज करेगी Elon Musk को भारत में। ग्लोबली का भी पता नहीं, मगर भारत में Elon Musk अपनी मोनोपोली नहीं बना पाएंगे। Jio डेफिनेटली एक बहुत ही बड़ा कदम उठा रहा है और रिसेंटली इस पर बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख पाओगे, ये एक आर्टिकल है the economic times का, Mukesh Ambani Jio plans satellite broadband rivalling SpaceX और वन वेब। वन वेब को बाय the way back कर रहा है भारती एयरटेल और यूके। तो ये अपने आप में मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा बड़ा स्टेप है। इसे इंडिया में जो सैटेलाइट इंटरनेट मार्केट में जो कंपटीशन है बहुत फियर्स हो जाएगा। और ये एक ऐसे टाइम में किया जा रहा है जब Elon Musk की Starlink की जो ओवरऑल स्ट्रैटेजी थी इंडिया में बुरी तरीके से फेल कर चुकी है। इनके सीईओ छोड़ चुके हैं कंपनी, कह चुके हैं कि उनको कुछ कंप्लेंट्स थी यहाँ पर। सो ये जो मैं कहूँगा डेवलपमेंट है, it is very very important, क्योंकि ग्लोबली आप अगर देखिए तो जो सैटेलाइट से इंटरनेट वाली मार्केट है इसमें बताया जा रहा है कि करीब 19 बिलियन डॉलर का रेवेन्यू जनरेट होगा 2030 में। जी हाँ, इसी दशक में, with in nine to eight years. और ये तो खैर बस शुरुआत की बात है, इन द फ्यूचर ये आराम से 30 से लेकर 40 बिलियन डॉलर की मार्केट बन सकती है। बहुत सा रेवेन्यू यहाँ से जनरेट होगा। और इस बड़ी मार्केट पे नजर है Elon Musk की। Elon Musk ने ऑलरेडी कह दिया है कि मैं ग्लोबल कवरेज दूंगा, दुनिया भर में आप कहीं भी हो, किसी टापू पे हो, किसी देश में हो, अपने देश का इंटरनेट पसंद नहीं आ रहा, इमीडिएटली Starlink का इंटरनेट परचेज करो, सीधा सैटेलाइट से आपको मिलेगा इंटरनेट आपके घर में, एक डिश में आएगा इंटरनेट, उसके थ्रू ये जाएगा एक वाईफाई राउटर में, और आराम से आप लैपटॉप, मोबाइल फोन, वेरियस जगह इंटरनेट को कर पाओगे यूज। और Starlink टोटल बताया जा रहा है 42,000 सैटेलाइट्स लॉन्च करने वाली है इसके लिए। इतनी सैटेलाइट्स अब तक पूरी ह्यूमैनिटी ने, दुनिया भर की कंट्रीज ने लॉन्च नहीं करी, इससे आधी भी लॉन्च नहीं करी होगी। तो this will completely change everything, धरती ही कंप्लीटली बदल जाएगी इससे। स्पेस जंग का खतरा काफ़ी हद तक बढ़ेगा। मगर इस वीडियो में स्पेस जंग की मैं बात नहीं करूंगा, इस वीडियो में मैं ये बात करूंगा कि किस तरीके से जहां पर Elon Musk को प्रॉब्लम आ रही है वहां पर अब पॉसिबिलिटी है कि reliance Jio बहुत ही बड़ी मार्केट कैप्चर कर ले। अब देखो, मस्क का आइडिया तो बहुत अच्छा है कि दुनिया भर में इंटरनेट दूंगा, मगर ये आइडिया बिना इंडिया चाइना के क्या है? आधी दुनिया है इंडिया और चाइना, और आज के समय आप अगर देखो तो Elon Musk कोशिश कर रहे हैं कि दुनिया भर में सैटेलाइट के थ्रू इंटरनेट ये लोग सेल कर पाए, मगर रशिया ने इनकी सर्विस को कर दिया है ब्लॉक, ये कहकर कि नेशनल सिक्योरिटी का इशू है। चाइना ने Elon Musk की सर्विस है इसको कर दिया है ब्लॉक, ये कहा है कि बस चाइनीज कंपनीज हम परमिट करेंगे, तुम्हारा इंटरनेट नहीं चाहिए हमको। इंडिया में प्रॉब्लम और टाइप की आ रही है। इंडिया में Elon Musk की Starlink ने सर्विस अपने आप प्रोवाइड करनी स्टार्ट कर दी थी, बुकिंग ऑलरेडी करनी स्टार्ट कर दी थी। फिर सरकार ने यह कहा आपने लाइसेंस लिया नहीं है इंडिया में ऑपरेट करने का, how can you do business in India. अभी के अभी अपनी सारी सर्विसेज बंद करो, जिन भारतीयों से पैसा लिया था उनको पैसा वापस करो, और जब तक आप लाइसेंस के लिए अप्लाई नहीं करते आप इंडिया में काम नहीं करोगे। और तब से लेकर अब तक मैं देख रहा हूँ कि Starlink इंडिया में ज़्यादा कुछ प्रोग्रेस कर नहीं पा रही, क्योंकि Starlink ने बयान दिया था कि बिल्कुल ठीक है, सरकार ने कहा कि लाइसेंस लेके काम करना है, ठीक है, हम सरकार की बात मानते हैं। इन्होंने कहा कि जी हम 31 जनवरी 2022 को लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे। क्या इन्होंने लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है? इससे रिलेटेड कोई न्यूज़ नहीं आई है। न्यूज़ एक्चुअली आई यहाँ पर ये कि Starlink के जो इंडियन सीईओ हैं संजय भार्गव, इन्होंने क्विट कर दिया और ये कहा कि ये रहना चाहते हैं उन लोगों के पास जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं अपने एक्शंस की। तो डेफिनेटली कंपनी में कुछ अभी प्रॉब्लम चल रही है और इंडिया में ये लोग अपने पैर जमा नहीं पा रहे हैं। हो सकता है कि Starlink इंडिया में ऑल टुगेदर डिले हो जाए और इस बीच Jio बहुत ही बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर कर ले, और ये Starlink के लिए लॉन्ग टर्म में एक बहुत ही बड़ा लॉस होगा, क्योंकि मैं आपको ये बता दूं ये दशक इंडिया का रहने वाला है। इंडिया रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पर ग्रोथ दिखाएगा। बताया जा रहा है कि इस दशक के अंत तक 2030 तक इंडिया ओवरटेक कर लेगा Japan to become the third largest economy in the world. उसके अलावा reliance Jio भी बताया जा रहा है कि हो सकता है एक बार को दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर बन जाए, या फिर डेफिनेटली नंबर वन के काफ़ी करीब आ जाएगा। नंबर वन पे अभी के लिए है चाइना मोबाइल, नंबर टू पे कभी भारती एयरटेल रहता है इंडिया में, कभी reliance Jio रहता है, ये थोड़ा सा टसल रहती है इनकी। मगर आप अगर बात करोगे इंटरनेट की, सिर्फ इंटरनेट की, वायरलेस इंटरनेट, वायर्ड इंटरनेट की, तो उसमें आज के समय reliance Jio ने कंप्लीट डोमिनेशन कर दी है। भारती एयरटेल, वोडाफोन, बीएसएनएल कोई भी इनके आसपास नहीं आ रहे। रिसेंटली Jio बन गया है number one home broadband provider in India. Jio fiber के जो कनेक्शन है इंडिया में बहुत से लोगों ने ले लिए हैं, और आप सोच कर देखिए ये अपने आप में कितनी बड़ी पावर है। ओवरऑल जो इंडिया की इंटरनेट इकोनॉमी है, जहाँ पे बहुत सी चीज़ें आती है, ई कॉमर्स आता है, सर्विसेज की सेल आती है, इन सबको आप अगर ऐड कर दो तो इंडिया की जो इंटरनेट इकोनॉमी है, यही बताया जा रहा है कि एक ट्रिलियन डॉलर्स की होगी बाय 2030। और इस इंटरनेट इकोनॉमी को ऑक्सीजन कौन सप्लाई कर रहा है? reliance Jio. ये पावर है आज के समय Mukesh Ambani के पास। 50% तो सब्सक्राइबर्स इनके पास ही होंगे। तो जो Jio की डोमिनेशन है इंडिया की इंटरनेट की मार्केट में स्कोर बढ़ाने के लिए, अब इन्होंने ओपन कर लिया है Jio स्पेस technology लिमिटेड, और इसी के अंडर ये लोग सैटेलाइट इंटरनेट भी यहाँ पर करेंगे सेल। इसके लिए इन्होंने किया है रिसेंटली एक जॉइंट वेंचर लक्समबर्ग की एक कंपनी के साथ जिसका नाम है एस ई एस। यहाँ पर आप देख पाओगे ये है एस ई एस की वेबसाइट। लक्समबर्ग की कंपनी है। लक्समबर्ग आपको पता होगा यूरोप में एक बहुत ही छोटा लैंडलॉक्ड कंट्री है, बहुत ही अमीर देश है, क्योंकि आसपास के जो यहाँ पर कंट्रीज है जर्मनी, फ्रांस, स्विट्जरलैंड और बेल्जियम, यहाँ पर जो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस काम करती हैं, इनके हेडक्वार्टर्स प्राइमरली आपको मिलेंगे लक्समबर्ग में, क्योंकि यहाँ पर टैक्स की मिलती है बहुत ही बड़ी छूट। तो यहीं पर बेस्ड है एस ई एस। इन लोगों के पास देखिए बहुत ही अच्छी state of the art satellites है जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में, और देखिए जो जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट की सैटेलाइट्स होती हैं वो ज़रा बड़ा एरिया कवर कर पाती हैं। तो reliance को भी यहाँ पर यह है कि इनके साथ पार्टनरशिप करके ये लोग इंडिया में सैटेलाइट इंटरनेट कर पाएंगे सेल। और अभी देखो, आप अगर spaceX के प्लान देखो तो मिनिमम सात हज़ार रुपये के आसपास ये चार्ज कर रहे हैं एक महीने के फॉर इंटरनेट। Mukesh Ambani इससे 20-30% भी कम अगर कर देते हैं, उसमें ही इनके सब्सक्राइबर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे और आराम से कैप्चर कर पाएंगे इंडिया की ह्यूमंगस मार्केट। और आप सोच कर देखिए इससे कितना स्ट्रॉन्ग एक Jio टेलीकम्युनिकेशंस का मैं कहूँगा इकोसिस्टम यहाँ पे बन रहा है। Jio आपको पता होगा सिम प्रोवाइड करता है, Jio के फ़ोन आज के समय बन रहे हैं, Jio खुद का एक ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर बना रहा है जो Android को चुनौती देगा, जिसका नाम है प्रगति ओएस। उसके अलावा बहुत ही जल्द पॉसिबिलिटी है कि ये state of the art 5G phone भी निकालेंगे। जी हाँ, Jio बहुत ही सीरियस है इस चीज़ को लेकर। तो मोबाइल फ़ोन का जो हार्डवेयर है ये इनका, इंटरनेट इनका, सिम कार्ड भी यहाँ पर ये प्रोवाइड कर रहे हैं, सैटेलाइट इंटरनेट भी इनकी होगी। तो इससे इंडिया ये तो इंश्योर कर सकता है कि फॉरेन कंपनी इंडिया की इंटरनेट मार्केट में कभी भी डोमिनेट नहीं कर पाएगी, इंडियन कंपनीज ही यहाँ पर डोमिनेट करने वाली हैं। ना अब आप पूछेंगे कि जो ये सैटेलाइट इंटरनेट है Jio का, ये अवेलेबल कब होगा? देखिए रिसेंटली इन्होंने अप्लाई कर दिया है लाइसेंस के लिए, जिस लाइसेंस के लिए spaceX ने अभी तक मुझे पता नहीं अप्लाई किया है या नहीं किया, कुछ न्यूज़ तो उससे रिलेटेड आई नहीं है, मगर Jio ने कर दिया है इसके लिए अप्लाई। और बताया जा रहा है कि जब सारी फॉर्मेलिटी सब पूरी हो जाएगी, इनके पास कंप्लीट एक्सेस होगा इंडिया में सर्विस प्रोवाइड करने का, तो आराम से ये एस ई एस की सैटेलाइट्स के जरिए 100 जी बी पी एस की स्पीड कर सकते हैं प्रोवाइड। प्राइसेस देखने होंगे कि ये क्या रखते हैं, और डेफिनेटली इससे इंडिया में जो इंटरनेट इंक्लूजन है ये भी काफ़ी हद तक बढ़ेगा। Now finally यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। सही आंसर मैं आपको दूंगा नहीं, सही आंसर जो भी करेगा कमेंट सेक्शन में उसके आंसर को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी सब लोग समझ पाए कि सही आंसर यहाँ पर क्या है। तो मैं आप सबको कहूँगा अटेम्प्ट करिए क्वेश्चन, गलत होता भी है तो डजेंट मैटर, आपको कमेंट सेक्शन से सही आंसर मिल ही जाएगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इंडिया की रैंक क्या है in the inclusive internet index 2021। ये फेसबुक का एक आपके लिए इंडेक्स होता है जिसमें बताते हैं कि किस देश में मेल फीमेल को, हर वर्ग के, हर समाज के वर्ग को प्रॉपर एक्सेस मिलता है इंटरनेट फैसिलिटीज़ का। तो इस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? Option A eightieth, option B forty ninth, option C hundred, option D one hundred and fifty first. तो कमेंट सेक्शन में सब लोग करिए इसका आंसर, और वैसे जो सही आंसर करेगा उसको मैं हार्ट दे दूंगा। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का आज के समय एक बहुत ही स्पेशल ऑफर चल रहा है जो 16 फरवरी को खत्म हो जाएगा। इस ऑफर के अंडर आपको फ्लैट फीस का डिस्काउंट मिलता है on UPSC combo subscription course. Simply comment section में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे upsc कॉम्बो पैकेज, जिसमें आपका UPSC प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों कवर होते हैं। ऑप्शनल आपकी चॉइस का, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, जो भी आप चूज करना चाहें। तो आपको क्लिक करना है यहाँ पर पे के प्लान पे। और अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अभी टाइम है आपके पास 2-3 साल का, आराम से प्रिपेयर करना है फॉर upsc, आप 24 मंथ या फिर 36 मंथ का कोर्स परचेज कर सकते हैं। You will get the discount. इसके ऊपर एडिशनल डिस्काउंट आपको और मिलेगा अगर आप यूज करते हैं code PD10, the prices will fall even more. So use the code PD10 and save money. ये ऑफर मैं फिर से आपको बता दूं कि 16 फरवरी को खत्म हो जाएगा। सो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.